कनाडाई देजन पैपिक भारतिये टेबल टैनिस टीम के नए मुख्य कोच के रूप में शामिल होंगे, उन्होंने भारतिये खेल प्राधिकरण, साई, द्वारा पेश किये गए एक साल के अनुबंध को स्वीकार कर लिया. पिछले साल एशियाए खेलों के बाद से भारतिये पैडलर्स के पास मुख्य कोच नहीं था, और 2020 के टोक्यो ओलम्पिक के लिए क्वालिफिकेशन्स परधाओं से पहले महत्वपून समय गवा दिया है. Table Tennis Federation of India, TTFI, ने मार्च में पैपिक को वापस सूची बद किया था, लेकिन प्रक्रिया पूरी होने में समय लगा. शरत कमल और जी साथियान जैसे टॉप खिलाडियों ने पहले ही कोच की नियुक्ती में देरी पर अपनी निराशा व्यक्त की है. शार कमल ने कहा, हम अपने दम पर प्रशिक्षन ले रहे हैं और अपने एकल प्रशिक्षन का ध्यान रख रहे हैं लेकिन युगल के लिए हमें विशेश कोचिंग की जरूरत है. अब अगले 11 महीनों में उन्हें सब कुछ पता लगाना होगा, जब तक वो करते हैं. तब तक यह दिसंबर होगा, एकल के लिए हमारी तयारी चल रही है लेकिन मिश्रित युगल एक मुद्दा है. उन्होंने यह भी उम्मीद की कि नए कोच 2020 ओलंपिक तक मौजुदा व् भी उन्हें लिए हम आगाई को पता है, विचिक बसक्ते हूई थैसले चांग। सब्सक्राबड़ एकि देखले चानी में लिए रागाना है, जिए च्तागा उन्हों पक्ता है कोच पता हूए पएपक्ता हैं इससे हैं। तका इसाले कि कोच्तक धूट इल्टे सब लेकित कर सकाश ठाचだ ताह साथ स्टेंग चैड़ALK क महास् काश टाहिए कि नस्वाच थो अच्ट की के अविक्टीज फिर य। श्वा कहा connect. कर दो कर दो कर दो